हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Aimbase educator में। आज हम आप लोगों को प्रतिस्थापन विधि यानी substitution method से सवाल करवाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस प्रतिस्थापन विधि से दो चरों वाले रैखिक समीकरणों को कैसे हल किया जाता है। तो यहाँ पे देख लीजिए, मैंने एक समीकरण एक लिख दी है। इक्वेशन नंबर फर्स्ट है फोर एक्स प्लस छः y is equal to three लिखा है और eight x plus nine y is equal to five लिखा हुआ है। इस तरह से दो आपके पास में लीनियर इक्वेशंस हैं। अब इसको आप हल करेंगे प्रतिस्थापन विधि से यानी substitution method से। अब substitution method में करते क्या हैं, किसी भी एक इक्वेशन को लेकर के एक और तीसरी इक्वेशन बना लेते हैं जिसमें x का मान अगर निकालते हैं तो y के पदों में होता है और अगर y का मान निकालते हैं तो वो x के पदों में होता है। यानी किसी एक चर राशि का मान दूसरी चर राशि के पदों में लिख लेते हैं। तो चलिए हम यही कर लेते हैं यहाँ से। प्रतिस्थापन विधि और इसको कहते हैं substitution method. ये होता है प्रतिस्थापन विधि। अब देखिए हमने कहा है फ्रॉम इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब देखिए यहाँ पे लिखा है four x plus six y is equal to जो थर्टीन लिखा था, तो हमने इसको x की वैल्यू वाई के पदों में हम निकाल देते हैं। देखिए सिक्स वाई जब इधर आएगा तो ये प्लस का माइनस में चेंज हो जाएगा। अब x की वैल्यू निकालेंगे तो इसका मतलब x का जो कोफिशिएंट आपको दिया है फोर, इससे आप बराबर वाली संख्या को डिवाइड कर देंगे। इस तरह से ये इक्वेशन नंबर आपको मिल जाती है थर्ड। अब आपको ध्यान ये देना है कि जो इक्वेशन नंबर आपने थर्ड बनाई है वो इक्वेशन नंबर फर्स्ट से बनाई है, तो इसलिए x का जो मान y के पदों में आपने निकाला है उसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट में नहीं भरना है। अब आपको ये वाला मान x का निश्चित है समीकरण नंबर दो में ही डालना है। तो चलिए हम इसको लिखते हैं, सब्स्टिट्यूट करेंगे, substitute x is equal to three minus six y upon four in जो इक्वेशन नंबर आपकी सेकेंड है उसमें डालेंगे। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एट और x लिखा हुआ है। x ना लिख करके जो x की आपने वैल्यू निकाली है y के पदों में वो यहाँ पे आप डाल देंगे। अब देखिए प्लस नाइन बाई जैसे लिखा था वैसे ही लिखा रहने दो, इज इक्वल टू जो फाइव लिखा था वो वैसे ही लिखा हो। अब एट से इसको मल्टीप्लाई करके ब्रैकेट को ओपन करना है तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर होता है, माइनस एट सिक्स सिक्स जा फोर्टी एट होता है बाई अपान फोर जैसे लिखा था वैसे ही लिखा हुआ है। देखिए अब ये जो चार है वो इसका तो डिनोमिनेटर है लेकिन नाइन का नहीं है। या तो आप ये समझिए कि अगर इसको आप हटाना चाहते हैं तो समीकरण के दोनों पक्षों में इससे आप गुणा कर दीजिए, तो ये हो जाएगा minus forty eight y plus नौ और चार की गुणा करेंगे तो नौ चक्कू छत्तीस बाई होता है, इज इक्वल टू चार पंजे कितना होता है, ये बीस होता है। और देखिए हम इस चौबीस को भी उठा के साथ में ही अगर ले आएँ इधर तो ये माइनस का हो जाएगा। ठीक, ये 48 लिखा है, ये 36 लिखा हुआ है, इसको घटा दीजिए तो भाई कितना बच जाएगा, ये बचेगा 12 और ये माइनस का बचेगा 12 बाई इज इक्वल टू, अब यहाँ देखिए माइनस का 4 रहने वाला है। अब ये माइनस माइनस दोनों तरफ था, इसको कर दीजिए आप कैंसिल, तो बाई इज इक्वल टू कितना बचेगा, फोर अपान ट्वेल्व रहेगा, तो फोर बन जा और फोर थ्री जा, इसका मतलब बाई की जो वैल्यू आपको मिली है वो वन अपान थ्री मिल गई है। अब बाई की जो वैल्यू मिली है उसका मान आप जिसमें चाहें, equation number first, equation number second या इक्वेशन नंबर थर्ड, जो छोटी हो उसमें भर दिया करिए तो ज़्यादा आसान रहता है, उसमें आपको जोड़ घटाना थोड़ा कम करना पड़ता है, और जिसमें संख्याएं छोटी होती हैं तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पे इक्वेशन नंबर जो थर्ड है वही सबसे छोटी है, तो आप x is equal to three minus six into, देखिए बाई की जगह पे अब आपको कितना लिखना है, वन अपान थ्री लिखना है, और पूरे के देखिए अपान में कितना लिखा था, फोर लिखा हुआ था। अब थ्री से जब इसको आप डिवाइड कर देंगे, थ्री टू जा सिक्स होगा, थ्री माइनस टू बन जा टू हो जाएगा, अपान में जैसे फोर लिखा था वैसे ही लिखा हुआ है, इसको आप सब्ट्रैक्ट करके लिख दीजिए तो वन अपान फोर हो गया। इस तरह से देखिए आपको यहाँ पे x की ये वैल्यू मिल गई वन अपान फोर और यहाँ पे y की वैल्यू मिल गई है वन अपान थ्री। तो आप आंसर लिख दीजिए, hence x is equal to one upon four और y is equal to one upon three आया था, ये आपका आंसर हो जाता है। अब देखिए फिर आप चाहें तो आंसर चेक करके देख लें कि ये सही निकला है या नहीं निकला है। तो देखिए भाई आंसर चेकिंग इसकी कर लीजिए, और आंसर चेकिंग के लिए आप कोई भी एक इक्वेशन ले लीजिए, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ जो भी आपने बनाई हैं, किसी में भी दोनों वैल्यू अगर आप फिल करके देख लीजिए तो बायां पक्ष और दायां पक्ष दोनों एक दूसरे के बराबर होना चाहिए, एल एच एस बराबर आर एच एस होना चाहिए। तो आप ये समझ लीजिए कि आपका जो मान निकला है वो बिल्कुल सही है। तो देखिए फोर इंटू एक्स की वैल्यू आपने कितनी निकाली है तो वन अपान फोर है, प्लस सिक्स इंटू वाई की है one upon three is equal to three. अब थ्री टू जा देखिए सिक्स होता है और फोर बन जा फोर होता है, तो वन बन जा वन और टू बन जा two is equal to three. यानी अगर इस तरह से आप रखेंगे तो ये एल एच एस के बराबर आपकी आर एच एस आ जाती है।
और इस तरह से आप कंफर्म हो जाते हैं कि जो आपने मान निकाल के रखा है दिए गए समीकरण का वो बिल्कुल एग्जैक्ट है, एकदम से सही है। उम्मीद है कि आज का ये जो सम हमने करवाया है आपको प्रतिस्थापन विधि से समझ में आया होगा। और अगर कोई आपको मन में शंका है, कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ भी सकते हैं। और हमारा प्रयास आपको कैसा लगता है, अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक भी कर दीजिए और सब्सक्राइब भी करिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिए।